नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Full Annealing Process के बारे में और इस प्रोसेस को Complete Annealing के नाम से भी जाना जाता है और यह हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस के अंतर्गत आती है और Annealing Process का एक टाइप है। Full Annealing Process के द्वारा हम स्टील में मैक्सिमम सॉफ्टनेस को प्रोड्यूस कर सकते हैं और साथ में स्टील की इंटरनल स्ट्रेसेस को कम करके स्टील की मशीनेबिलिटी को भी इम्प्रूव कर सकते हैं। आप जानते हैं कि इस प्रोसेस को कैसे किया जाता है। अगर हम सबसे पहले बेसिक कंसेप्ट देखें, Annealing Process में तीन स्टेप होते हैं। सबसे पहले स्टील को हीट किया जाता है, उसके बाद होल्ड किया जाता है एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर और उसके बाद उसकी कूलिंग की जाती है। तो ये बेसिक स्टेप रहता है। तो अब देखते हैं कि दो टाइप के स्टील हमारे सामने हैं। एक है हाइपोयूटेक्टोइड स्टील, जिसमें कार्बन परसेंटेज जीरो दशमलव आठ तीन प्रतिशत से कम होती है, और दूसरा है हाइपर यूटेक्टोइड स्टील, जिसमें कार्बन परसेंटेज जीरो दशमलव आठ तीन से दो दशमलव एक चार प्रतिशत के बीच में रहती है। जब हमारे पास हाइपोयूटेक्टोइड स्टील होता है, उस केस में हमारा जो ऑस्टेनाइटाइजिंग जो टेम्परेचर है, वो जो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर की जो लाइन है, जो ए थ्री लाइन हमें यहाँ नज़र आ रही है, इससे 30 डिग्री या 50 डिग्री से ज़्यादा होता है। अगर हाइपर यूटेक्टोइड स्टील है तो उस केस में जो हमारा अपर क्रिटिकल टेम्परेचर है वो ये लाइन इंडिकेट करती है, जो ए सी एम लाइन है, जो एक इंक्लाइंड लाइन है। इससे हम 30 डिग्री या 50 डिग्री ज़्यादा टेम्परेचर पर स्टील को गर्म करते हैं। ये जो रेड कलर में पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, ये पोर्शन हमें दर्शाता है कि इस पर्टिकुलर टेम्परेचर रेंज पर हम स्टील को गर्म करते हैं। उसके बाद जब स्टील को एक पर्टिकुलर टेम्परेचर रेंज पर गर्म कर लिया जाता है, उसके बाद स्टील की होल्डिंग की जाती है, जिसकी हम सोकिंग भी बोलते हैं। तो एक सफिशिएंट पीरियड तक उसको होल्ड करते हैं। होल्ड करने का मेन कारण ये रहता है कि जो पूरा स्टील का जो पूरा वॉल्यूम होता है उसमें जो फेज़ ट्रांसफॉर्मेशन होता है वो कंप्लीट हो जाए और हमारी जो हीटिंग है, पूरे वॉल्यूम होता है स्टील का, उसमें यूनिफॉर्म हीटिंग हो। और जो टाइम पीरियड रहता है वो मेनली डिपेंड करता है स्टील की थिकनेस या डायमीटर के ऊपर। अगर हम देखें 2.5 से 3 मिनट लगती हैं पर एम एम थिकनेस पर, जो हमारा टाइम पीरियड का जो हम इसमें कंसीडर करते हैं कि हमारा जो सफिशिएंट पीरियड कितना हो। उसके बाद जब होल्डिंग हो जाती है, होल्डिंग के बाद कूलिंग की जाती है, कूलिंग फर्नेस में ही की जाती है। इसके अतिरिक्त या फिर किसी बढ़िया हीट इंसुलेटिंग मटेरियल में हमारा जो, जो हीट हुआ है स्टील उसको कूल किया जाता है। और ये जो कूलिंग होती है बिल्कुल स्लोली कूलिंग इसको किया, किया जाता है, क्योंकि जो स्लो कूलिंग होती है उसके कारण जो ऑस्टेनाइट है वो अच्छी तरह से डीकम्पोज हो जाता है। अब जब ऑस्टेनाइट डीकम्पोज होता है उसमें जो अगर हाइपोयूटेक्टोइड स्टील है तो ऑस्टेनाइट डीकम्पोज होता है परलाइट और फेराइट स्ट्रक्चर में, अगर हाइपर यूटेक्टोइड स्टील है तो उस केस में ऑस्टेनाइट जो डीकम्पोज होगा वो परलाइट और सीमेंटाइट स्ट्रक्चर में वो डीकम्पोज होगा। अगर आप इस डायग्राम को देखते हैं तो यहाँ पर दोनों केसेस हमारे सामने हैं। ये हाइपो यूटेक्टोइड स्टील है और इधर हाइपर यूटेक्टोइड स्टील है। अगर हम पहले केस को देखें कि ये वाला केस हमारे सामने है, तो उस केस में हमारी जो अपर क्रिटिकल टेम्परेचर लाइन वो ए थ्री लाइन है, तो इससे ऊपर हम हीट करते हैं। तो उस केस में क्या होता है कि इस लाइन से ऊपर जो भी है वो हमारे पास ऑस्टेनाइट होता है, जिसका जो एफसीसी उसकी स्ट्रक्चर होती है। तो इस रेंज पर एक बार जब वो ऑस्टेनाइट बन जाता है, क्योंकि फाइन ग्रेन्ड ऑस्टेनाइट की स्ट्रक्चर बनती है, और इसके बाद जब इसको ठंडा किया जाता है तो वापस ये परलाइट और फेराइट स्ट्रक्चर में आता है, और यहाँ पर जो स्ट्रक्चर हमें मिलती है वो भी फाइन ग्रेन्ड होती है, और जिसके कारण ये जो स्ट्रक्चर है इससे हमारी जो मैकेनिकल प्रॉपर्टी होती है स्टील की उसमें इंप्रूवमेंट आता है, डक्टिलिटी बढ़ती है, टफनेस इंक्रीज होता है। उसी प्रकार अगर हम देखें हाइपर यूटेक्टोइड स्टील में, जब हम इस अपर क्रिटिकल लाइन टेम्परेचर से ज़्यादा टेम्परेचर पर स्टील को गर्म करते हैं तो यहाँ पर भी हमें ऑस्टेनाइट मिलता है, और उसके बाद जब कूलिंग की जाती है तो कूलिंग के बाद हमें जो स्ट्रक्चर मिलता है वो परलाइट और सीमेंटाइट का मिलता है। तो इस प्रकार से इस प्रोसेस को किया जाता है। अब बात करते हैं कि जब हम स्लो कूलिंग करते हैं और उस दौरान अगर हमारा जो परलाइट है ऑस्टेनाइट परलाइट में डीकम्पोज हो जाता है तो उसके बाद हम कूलिंग रेट को इंक्रीज़ कर देते हैं। तो इसके लिए जो मटेरियल है उसको एयर में भी कूल किया जा सकता है। तो इस प्रकार से Full Annealing है जो वो की जाती है। अब बात करते हैं कि वो कौन-कौन से पर्पज हैं Full Annealing को करने के लिए, कि हमें जो स्टील होता है उसके जो ग्रेन्स हैं उसको रिफाइन करना होता है, स्ट्रेन और स्ट्रेसेस को रिमूव करना होता है, स्टील में सॉफ्टनेस को इंड्यूस करना होता है, मशीनेबिलिटी को इम्प्रूव करना है, मेटल की इलेक्ट्रिकल और मैग्नेटिक जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसको इम्प्रूव करने के लिए Full Annealing की जाती है, मेटल की मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ को इम्प्रूव करने के लिए इस प्रोसेस को किया जाता है। अब बात आती है कि जब भी हम Full Annealing करते हैं, अक्सर एक गुड रूल है जिसे हमें याद रखना चाहिए कि अगर मटेरियल में कार्बन कंटेंट ज़्यादा है तो उतना ही स्लोअर कूलिंग रेट हमें रखना होता है। तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया Full Annealing के बारे में, जिसे हम Complete Annealing के नाम से भी जानते हैं, जो एक हीट ट्रीटमेंट प्रोसेस है और Annealing Process का एक टाइप है कि इस प्रोसेस को कैसे किया जाता है और इस प्रोसेस को करने के बाद स्टील या मेटल में क्या-क्या चेंजेस आते हैं। तो आज आपने इस वीडियो के बारे में जाना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्द ही हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।